Hello guys, welcome to the channel. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं लॉजिकल गेट्स के बारे में कि ये होता क्या है और ये कैसे हेल्प करता है हमें कंप्यूटर और फिज़िक्स सब्जेक्ट में। What is logical gate? Logical gate एक डिवाइस होता है जो एक बेसिक ऑपरेशन मतलब एक electrical सिग्नल के ऊपर काम करता है। electrical सिग्नल मतलब ऑन, ऑन मतलब वन हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब एक तार से जब इलेक्ट्रिक पास करता है तब उसे ऑन या फिर वन कहते हैं या फिर हाई वोल्टेज कहते हैं। और अगर उस तार से कोई भी करंट पास ना करे तो उसे फॉल्स कहते हैं या फिर ऑफ करते हैं या फिर लो वोल्टेज या फिर ज़ीरो, इससे डिनोट किया जाता है। लॉजिकल gate से हम लोग एक सर्किट बनाते हैं तो उस सर्किट में input होता है करंट, मतलब input एक तार से आता है तो वो करंट पास कर भी सकता है और नहीं भी पास करता है, तो इसीलिए वन input होगा या फिर ज़ीरो input होगा। अब आगे आगे मैं जब समझाऊंगा तो आप लोग को और समझ में आएगा कि लॉजिकल गेट्स होता क्या है और कितने प्रकार के ये होते हैं। gate सात प्रकार के होते हैं, आप लोग देख ही सकते हैं, NAND, AND, OR, NOR, NOT, XOR, XOR। AND gate, NOR gate और not gate basic gates है और NAND और nor gate ये यूनिवर्सल गेट्स हैं। ये तीन गेट्स सबसे सिंपलेस्ट गेट्स हैं, इसके नीचे और सिंपलेस्ट गेट्स नहीं पाया जाता है। Let's talk about our first gate, NOT gate, which is also called as inverter. Inverter इसे क्यों कहते हैं, अब ये देखते हैं। Not gate actually not मतलब क्या, नहीं, तो जो होगा, जो input होगा उसका उल्टा ये निकालेगा। मतलब अगर input वन है तो ज़ीरो होगा, ज़ीरो है तो वन होगा। मतलब अगर input में हाई वोल्टेज है तो ये दूसरे तरफ लो वोल्टेज आएगा, और अगर हाई ज़ीरो वोल्टेज है तो ये हाई वोल्टेज निकालेगा। Not gate ये एक ही input लेता है और एक ही आउटपुट देता है। इस पिक्चर में आप लोग देख सकते हैं ए जो है वो input है, ए मतलब input और एक्स मतलब आउटपुट। ये x equal to A bar दिया गया है क्योंकि ए not भी इसे बोलते हैं क्योंकि ये ए का उल्टा है। मतलब यहाँ पे उल्टा मतलब ज़ीरो अगर ए होगा तो एक्स मतलब ए not उसका वन होगा, और ए अगर वन होगा तो एक्स मतलब ए not उसका ज़ीरो होगा। ये आप टेबल में देख ही सकते हैं।
अब हम लोग दूसरे LOICAL GATE के बारे में पढ़ते हैं, AND gate. AND gate actually एक इंपॉर्टेंट gate होता है जो कि मतलब इनटू होता है, मतलब दोनों input अगर हाई होंगे मतलब वन होंगे तभी ये आउटपुट में वन देगा। आप लोग TRUTH TABLE देख सकते हैं, दो input आ रहा है ए और बी और इसका आउटपुट एक्स है। तो ये बुलियन एक्सप्रेशन में ए प्लस बी होता है, मतलब जो LOGICAL GATES को हम लोग मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में लिखते हैं उसी को बुलियन एक्सप्रेशन बोला जाता है। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि गया है कि देखिए x जो भी लिख रहा है a इंटू बी का आउटपुट है, x equal to A into B.
टेबल में
आप लोग टेबल में देख सकते हैं जब a का वैल्यू वन और वन आता है, मतलब a और b का दोनों का वैल्यू वन वन आता है तभी x वन होगा। मतलब ये एक फॉर्मूला है x equal to A into B. AND gate में ऐसा ही होता है। अब दूसरे gate के बारे में पढ़ते हैं जो कि है OR gate. ये एक्चुअली करता क्या है ये देखते हैं हम लोग। ये एक्चुअली दो input, मतलब input तो ज़ीरो या वन कोई एक ही होगा, तो ये बस उन दोनों को ऐड करता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं x, x मतलब जो आउटपुट होगा वो a प्लस बी होगा, मतलब a और b का एक टेबल आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे x को कैसे इवेल्युएट किया जा रहा है वही हम लोग देखते हैं। देखिए a और b जब ज़ीरो रहता है वो तब ज़ीरो होगा, और जब a और b मतलब a जब ज़ीरो होगा और b जब वन होगा तो आउटपुट वन दे रहा है। मतलब जब भी आप कोई भी एक input अगर वन रहेगा तो उसका आउटपुट भी वन ही होगा। इस टेबल जो दिया गया है इसे हम लोग बनाएंगे कैसे। यहाँ पे देखिए दो input दिया गया है, मतलब उस input का मतलब उसे हम लोग n पकड़ते हैं। यहाँ पे a और b मतलब दो input है, तो पॉसिबिलिटी मतलब कॉम्बिनेशन कितने सारे होंगे, मतलब टेबल में कितने रोज होंगे ये वही डिसाइड करेगा। मतलब two to the power n मतलब two to the power two मतलब फोर रोज होंगे। तो ये रोज हम लोग निकाल लिए। अब फोर जो है फोर को बाई टू करेंगे तो टू आता है, मतलब ए का पहला रो में दो को ज़ीरो होगा और नीचे में दो को वन होगा, और अगले वाले में टू जो निकला है तो उसका हाफ मतलब वन, मतलब एक गो ज़ीरो एक गो वन, ऐसे ऑल्टरनेटिंग करके बी का जो कॉलम है वो फिल होगा और फिर इसे ऐड करके एक्स निकालेंगे।
चलिए मैं आपको और एक एग्जांपल से समझा देता हूँ। अगर सोचिए आपके दो इनपुट के बदले आपको तीन इनपुट से और gate बनाने बोला जाए तो आप TRUTH TABLE कैसे बनाएंगे। देखिए नंबर ऑफ इनपुट तीन है तो इनके कितने रोज़ होंगे, मतलब जो टेबल में कितने रोज़ होंगे, तो वो इस फॉर्मूले से आता है two to the power N. यहाँ पे एन थ्री है तो two to the power three equal to eight, मतलब आठ गो रोज़ होंगे। और उसके बाद उस एट को टू से डिवाइड करके फोर आता है, तो number of zeros in A, मतलब ए का पहले चार ज़ीरोस होंगे और number of zeros in B, मतलब बी का पहले दो शून्य होंगे और सी में एक शून्य होगा। ये कैसे होगा मैं दिखा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर number of zeros in A four आया था, तो इसलिए पहले चार को ज़ीरो लिखेंगे और फिर चार को वन लिखेंगे। इस पिक्चर के ज़रिए आप लोग समझ सकते हैं। ए के बाद बी वाला कॉलम भी हम लोगों को भरना है, तो नंबर ऑफ ज़ीरोस बी में टू आया था, तो पहले दो को शून्य होगा, फिर दो को वन होगा, दो को ज़ीरो, फिर दो को वन। बी के टेबल में दो दो करके हम लोग ऑल्टरनेट करके भरेंगे। पर भी आप लोग समझ गए होंगे कि नंबर ऑफ ज़ीरो सी के लिए वन आया था, तो यहाँ पे वन ज़ीरो मतलब एक को ज़ीरो लिखेंगे फिर वन लिखेंगे, ऐसे एक एक के इंटरचेंज करते करते लिखेंगे और ये कॉलम भी भर देंगे। सिंपली आप लोगों को पता ही है और gate मतलब एक अगर इनपुट, कोई भी एक इनपुट अगर वन होता है तो रिजल्ट हमेशा वन ही होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जब सब ज़ीरो होगा तभी आउटपुट ज़ीरो मतलब एक्स ज़ीरो होगा, वरना पूरे टेबल में सिर्फ वन ही दिखाई दे रहा है सिवाय वो पहले वाले के। अब नेक्स्ट gate के बारे में बात करते हैं, XOR gate. ये XOR gate होता क्या है? ये दो मिनिमम दो इनपुट लेता है और ये आउटपुट वन तभी देता है जब इनपुट में ऑड नंबर ऑफ वन हो। मतलब देखिए ए और बी में कोई एक अगर वन होगा तभी ये आउटपुट वन देगा, वरना ये ज़ीरो आउटपुट हमेशा देगा।
चलिए देख लेते हैं बाकी दो गेट्स के तरफ, NAND gate और nor gate. ये एक्चुअली होता क्या है। अब आप लोग and gate और or gate पढ़ ही चुके हैं, तो NAND होता क्या है कि and जो होता था उसको और एक not gate से पास करवाना पड़ता था। मतलब ए, मतलब कि यहाँ पे NAND में होगा क्या, ए इंटू बी करके जो भी निकलेगा, मतलब अगर ज़ीरो रिजल्ट आता है तो उसे हम लोग वन लिखेंगे और अगर वन आता है तो उसे ज़ीरो लिखेंगे। वैसे ही nor gate में होगा क्या, अगर ए और बी को प्लस करके अगर ज़ीरो आता है तो हम लोग वन लिखेंगे और वन आता है तो ज़ीरो लिखेंगे। बस इतना ही करना है इस टेबल पे। अब अगला gate है XNOR gate. XNOR gate भी सेमली NAND और nor gate के तरह ही है। ये भी XOR gate का इन्वर्टेड gate है। मतलब अगर दो वेरिएबल को XOR gate का जो वैल्यू आता है, मतलब ज़ीरो आता है तो उसको वन करेंगे और वन आता है तो ज़ीरो करेंगे, तो ये XNOR हो जाता है। Thank you for watching the video. Please check the I button for more informative videos and educational videos. Please like the video and subscribe to the channel for more videos.